आप सभी लोगों का स्वागत है इस YouTube वीडियो के अंतर्गत। जैसे कि आज आपको बताया जाएगा ms word का बहुत ही इंटरेस्टिंग ऑप्शन Reference tab के अंतर्गत एक ऑप्शन मिलता है Smart Lookup. आप लोगों को नहीं पता होगा कि ये Smart Lookup kya hota hai, तो चलिए हम आपको बताते हैं कि Smart Lookup का यूज़ कैसे किया जा सकता है और ये क्या काम करता है। जैसे मान लीजिए आपको पता है कि इंटरनेट पे जाएंगे तो किसी की भी विकीपीडिया आपको देखना हो, एपीजे अब्दुल कलाम का देखना हो या किसी भी अदर पर्सन किसी भी का आपको विकीपीडिया आपको चाहिए, तो आपको क्या करना पड़ता है, Google पे जाना है, उसके बाद विकीपीडिया टाइप करेंगे उस पर्सन का तो सारी डिटेल आ जाती है। लेकिन आपकी, आप जो चाहते हैं उस विकीपीडिया को आप अपने खुद मैटर में इन्वॉल्व करना, खुद उस चीज़ को मैटर को अपने डॉक्यूमेंट के अंतर्गत जो है ऐड करके उसको अच्छे से डिज़ाइन करना चाहते हैं, तो उसके लिए सबसे इम्पॉर्टेंट ऑप्शन आपके ms word में ही दे दिया गया है Smart Lookup. तो इसके लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले उस पर्सन का नाम लिख लेना है। जैसे मान लीजिए हमने लिख दिया एपीजे अब्दुल कलाम, तो यहाँ पे हमने एपीजे अब्दुल कलाम लिख दिया। इस नाम को लिखने के बाद जो है आप इस नाम को कर दीजिएगा सेलेक्ट। सेलेक्ट करने के बाद चले जाइएगा Reference tab में, Smart Lookup पे आप कर दीजिएगा क्लिक। जब Smart Lookup पे आप क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं एपीजे अब्दुल कलाम का जो पूरा डिटेल्स है ये ओपन होकर आ जाता है। अगर आपके लैपटॉप में कोई एरर आता है तो वहाँ पे एक ऑप्शन देगा, उसी पे क्लिक कर दीजिएगा, डायरेक्ट ये चीज़ सही होकर आ जाएगा। तो यहाँ पे एपीजे अब्दुल कलाम का पूरा डिटेल ओपन होकर आ चुका है। यहाँ पे कुछ मोर का ऑप्शन दे रहा है, जब आप मोर पे क्लिक कर देंगे तो उनकी पूरी विकीपीडिया जो है अच्छे से ओपन होकर आ जाएंगी। जैसे कि इसको स्क्रॉल डाउन कर रहे हैं तो सारी डिटेल्स आपको देखने के लिए मिल जा रहा है कि ये जो भी है कि कब डेट हुआ, कब बॉर्न हुआ, पॉलिट-, पॉलिटिकल पार्टी कौन सी थी, तो यहाँ पे सारी चीज़ें आपको अच्छे से देखने के लिए मिल जाता है। जिसमें से जिस चीज़ की नीड हो आपको, जिसको आप सेलेक्ट करके कॉपी करना चाहते हैं, अपने डॉक्यूमेंट में ऐड करना चाहते हैं, तो उसको आप सिंपली क्या करिए, कंट्रोल ए कर दीजिएगा, पूरा सेलेक्ट हो जाएगा। या एक पर्टिकुलर, अ, जगह को कॉपी करना चाहते हैं तो कंट्रोल के साथ डाउन एरो करिएगा। आप डाउन एरो करते जाएंगे तो ये नीचे चला जाता है। तो यहाँ देखिए सिलेक्शन जो है नीचे तक हो चुका है। आप कर दीजिएगा कंट्रोल सी, कॉपी हो जाएगा। और जहाँ भी पेस्ट करना रहे वहाँ पे चले आइए। वहाँ पे आने के बाद आपको सिंपली क्या करना, कंट्रोल भी कर देना है। यहाँ पे पूरा विकीपीडिया आपको पेस्ट होकर आ जाएगा। और यहाँ पे कोई भी डिटेल आपको अच्छे से चाहिए, मतलब जो भी डिटेल आपको चाहिए उसको आप रखिए, अन्यथा जो इम्पोर्टेंट नहीं है उसको आप क्या कर सकते हैं, सेलेक्ट करके डिटेल, अ, डिलीट कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए जा जो आपकी विकीपीडिया है केवल एपीजे अब्दुल कलाम का ही चाहिए, तो उसके नीचे का ऐसे जो है सिलेक्शन कर दीजिए और सिलेक्शन करने के बाद डिलीट बटन प्रेस कर दीजिएगा। तो आप देख सकते हैं कि केवल यहाँ पे सारी डिटेल जो है एपीजे अब्दुल कलाम की ही पड़ी हुई है। अब इसको अच्छे से सेटअप करना चाहते हैं, डिजाइन करना चाहते हैं, ये सारी चीज़ें आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो शायद आपको Smart Lookup ऑप्शन समझ में आ गया होगा। अब फिर जान लीजिए कि Smart Lookup का यूज़ करके हम क्या कर सकते हैं, किसी भी सेलिब्रिटी का या कोई भी प्रेसिडेंस हो, सेमी, अ, चीफ मिनिस्टर हो तो उनकी आपको चाहिए विकीपीडिया, तो आपको इंटरनेट पे जाने की ज़रूरत नहीं है। वर्ड के अंतर्गत आइएगा, उनका नाम टाइप करिएगा, सेलेक्ट करिएगा, Reference tab के अंतर्गत जाकर जो है स्मार्ट लुक पे क्लिक कर दीजिएगा तो उनकी पूरी विकीपीडिया ओपन होकर आ जाएंगी। उसके बाद कॉपी पेस्ट कर दीजिएगा, आसानी से आपका डिटेल जो है आपके वर्ड के अंतर्गत तैयार हो जाएगी। तो यदि आपको वीडियो पसंद आई हो तो मेरे वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए मेरे YouTube channel let's go technical को, और मेरे वीडियो को जो है अपने फ्रेंड्स दोस्त को जो है शेयर करते रहिए। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।